सो, ये एक वीडियो और मैंने बनाया है, ये है ये है उन 10th के स्टूडेंट्स के लिए जो कि 10th पास कर चुके हैं और 11th में आने वाले हैं, तो उनके लिए ये वीडियो है। अब इस वीडियो में क्या है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। मैंने एक वीडियो बनाया था कि subject कैसे चूज करें, उसकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, यदि वो नहीं देखी हो डिस्क्रिप्शन और कमेंट कॉलम में, यदि वो नहीं देखी हो तो उसको जरूर देख लेना। अब मान के चलिए फॉर एग्जाम्पल subject की बात करने वाले हैं हम कि 11th में कौन सा subject लें। तो अब मान के चलिए आपने subject डिसाइड कर लिया, फॉर एग्जाम्पल आप subject ले रहे हैं कॉमर्स, मैं कॉमर्स का स्टूडेंट हूं इसलिए कॉमर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो कॉमर्स के बारे में जब मैं बात करता हूं तो मेरे दिमाग में क्या-क्या आता है, सबसे पहली बात। अब क्या क्या आता है, इसका मतलब बिजनेस स्टडीज आएगा, इकोनॉमिक्स आएगा, नहीं नहीं नहीं, इससे और भी आप हमको आगे बढ़ना है, है ना। क्या मेरे माइंड में कुछ बिजनेस आइडियाज आ रहे हैं तो मेरे लिए कॉमर्स अच्छा subject होगा। हाँ, ये रियलिटी है, क्योंकि देखिए यदि आपको subject में इंटरेस्ट है, यदि आपका उस पर फोकस है, यदि आप उसमें आगे बढ़ सकते हैं तो, तो ही आपको वो subject लेना चाहिए और खुद का एनालिसिस करना चाहिए। ये नहीं कि आप अपने आ, किसी दोस्त के या किसी रिलेटिव के या फिर किसी और के कहने पर, किसी सर टीचर के कहने पर आ, वो subject ले लें, या फिर आप अपने मामा मामी के कहने पर आ, वो subject ले लें, ऐसा नहीं। आपको ये आपका डिसीजन है, खुद का डिसीजन है, आपका सेल्फ डिसीजन है और आपको ये खुद का डिसीजन खुद ही लेना होगा आपके subject से रिलेटेड। तो आप 11th में कौन सा subject लें, वो कुछ भी हो सकता है, वो साइंस हो सकता है, वो मैथ्स हो सकता है, वो इंग्लिश हो सकता है, वो सॉरी इंग्लिश तो नहीं हो सकता, वो एग्रीकल्चर हो सकता है, कॉमर्स हो सकता है। और एक बात और, तो वो बात यह है कि क्या होता है आजकल मैथ्स को काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है, पहले भी दिया जाता था और आज भी दिया जाता है, और कॉमर्स को बहुत निगलेक्ट किया जाता है, मतलब ये subject लेने लायक नहीं है, या फिर आर्ट्स हो गया तो ये subject लेने लायक नहीं है क्योंकि इससे हम बहुत सारे एग्जाम्स नहीं दे सकते। ऐसा नहीं है, बहुत ऐसा कम देखा जाता है कि मैथ्स में मैथ्स लेकर हम वो वाला सिर्फ वही पर्टिकुलर एग्जाम दे सकते हैं, ऐसा बहुत कम देखा जाता है। तो आप यदि उस एग्जाम्स के लिए जान, जाना चाहते हैं तो आप मैथ्स ले सकते हैं। अदरवाइज मैं आपको यही कहूँगा कि बहुत सारे मैंने ऐसे, ऐसे स्टूडेंट्स देखे हैं, इवन मेरे कई सारे ऐसे फ्रेंड्स भी हैं जिनका मन नहीं था मैथ्स का, और वो इतने अच्छे भी नहीं थे मैथ्स में, फिर भी उन्होंने मैथ्स लिया। तो लेने के बाद क्या होता है, फिर हमको लगता है यार हमको चेंज कर लेना चाहिए, फिर हमको लगता है कि यार हमने 11th मैथ्स से ही पढ़ी, अब 12th भी मैथ्स से ही पढ़ लेते हैं। उस कंडीशन में हमको फेलियर देखने को मिलता है, चाहे वो 12th में हो चाहे फिर वो आने वाली हमारी लाइफ में हो। इसलिए subject चूज करते समय मास्क, मास्क जैसे मान के चलिए, मैं अपने, अपना बारे में बताता हूँ कि मेरा मैथ्स में 10th में नाइन्टी एटी एट मार्क्स थे, मैथ्स में, पर फिर भी मैंने ऑप्ट नहीं किया मैथ्स 11th में। कारण यह था कि मार्क्स, मार्क्स इंपॉर्टेंट नहीं है, आपके जो, आप जो नंबर ला रहे हैं ना वो इंपॉर्टेंट नहीं होता, आपका माइंड कहाँ चल रहा है वहाँ इंपॉर्टेंट होता है। आप उस सब्जेक्ट में काम कर पाएंगे या नहीं, आप इकोनॉमिक्स समझना चाहते हैं या बिजनेस समझना चाहते हैं, बिजनेस की एक एक चीज समझना चाहते हैं, अकाउंटिंग की एक एक चीज समझना चाहते हैं, तो व-, यदि आप समझना चाहते हैं तो फिर आप कॉमर्स पे आइए। आप, अम, आप हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स जानना चाहते हैं कैसा क्या था, तो आप आर्ट्स ले सकते हैं। आर्ट्स में और भी सारी चीज़ें आती हैं, सिर्फ यही नहीं आती, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, कई सारी चीज़ें आती हैं। आप उसमें इकोनॉमिक्स भी आता है, इकोनॉमिक्स भी आप पढ़ सकते हैं। आप साइंस में इंटरेस्टेड हैं, इंटरेस्टेड यहाँ पे बात सिर्फ इंटरेस्ट की आती है, इसलिए मैंने एक वीडियो बनाया था, डिस्क्रिप्शन और कमेंट कॉलम में है, उस वीडियो को जरूर देख लेना। उसमें मैंने काफ़ी अच्छे एनालिसिस करके उसको बनाया है और एक अच्छा तरीका है वो सब्जेक्ट चूज करने का। तो थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि शेयर आप करेंगे तो एक बेटर सब्जेक्ट एक स्टूडेंट ले पाएगा और वो उस जाल में नहीं फंसेगा जिस जाल में बहुत सारे स्टूडेंट फंस जाते हैं और फिर वो उस जाल से निकलना चाहते हैं पर वो निकल नहीं पाते, क्योंकि उन्होंने सब्जेक्ट रॉन्ग चूज किया होता है, किसी कहने पर चूज किया होता है। क्योंकि पढ़ाई जो है वो आपको करनी है, है ना। तो सब्जेक्ट ऐसा भी नहीं करना कि एकदम सरल सब्जेक्ट ले लिया आपने, आपको लगता था कि यार ये मेरे से हो जाएगा इसको मैं ले लेता हूं, नहीं हो जाएगा नहीं। मैं यहां पे बात कर रहा हूं इंटरेस्ट की, आप खुद बैठ के पढ़ सके ऐसा आपको सब्जेक्ट लेना चाहिए। Thank you so much.